Hey everyone, welcome back to Mindsmine tutorial. So our today's topic is taxis. इससे पहले हमने जो वीडियो सेगमेंट देखा था हमने उसमें काइनेसिस देखा था, और काइनेसिस से पहले जो वीडियो सेगमेंट था उसमें हमने जो बिहेवियर के टाइप्स हो सकते हैं उसके बारे में, जो जितने भी तरह के टाइप्स हो सकते हैं या उसका ओवरव्यू क्या होना चाहिए, वो सारी चीजें देखी थी। दूसरी बात ये आती है कि जो काइनेसिस की वीडियो थी उसमें हमने एक न्यू चीज को एंटर करवाया था जो हमारी लिस्ट में थी, जो कि था ओरिएंटेशन। तो हमने ये कहा था कि काइनेसिस और टेक्सिस दोनों ही ओरिएंटेशन के टाइप होते हैं। तो आपने अगर प्रीवियस वीडियो सेगमेंट नहीं देखा है जिसमें मैंने काइनेसिस को एक्सप्लेन करा है, उसमें मैंने ओरिएंटेशन को भी थोड़ा बहुत इंट्रोडक्टरी वे में एक्सप्लेन करा है, तो आप पहले वो चेक करेंगे जिसमें काइनेसिस, थोड़ा बहुत टेक्सिस के बारे में, ट्रोफिज्म के बारे में, ओरिएंटेशन के बारे में सभी चीज मेंशनड है। और आज का हमारा जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा टेक्सिस। तो टेक्सिस के साथ स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ हेडिंग्स लेते हैं। टेक्सिस जो होता है इसमें कभी कभी आपको दो तरह की स्पेलिंग्स देखने को मिल सकती है, कभी T A X I S और कभी T A X E S. I S वाली स्पेलिंग जब यूज की जाती है जब हमें सिंगुलर वे में रिप्रेजेंट करना हो टेक्सिस को, और अगर टेक्सिस को प्लूरल वे में रिप्रेजेंट करना है तो ई एस वाली स्पेलिंग का यूज किया जाता है। अब टैक्सिक रिस्पॉन्स क्या होता है या फिर टेक्सिस क्या होता है, तो ये एक तरह का ओरिएंटेशन मूवमेंट होता है जो कि पूरा एक एंटायर ऑर्गेनिज्म शो करेगा। और ये जो एंटायर ऑर्गेनिज्म है वो जब जो उसको स्टिमुलस मिलता है उसके बेसिस पर मूवमेंट शो करता है, इसी को टैक्सिक रिस्पॉन्स कहते हैं। यानी कि जब भी एक एक्सटर्नल स्टिमुलस मिलेगा किसी भी ऑर्गेनिज्म को तो ऑर्गेनिज्म मूवमेंट शो करेगा, इसी को हम कहते हैं टैक्सिक रिस्पॉन्स। अब ये जो टैक्सिक मूवमेंट होता है ये पॉजिटिव और नेगेटिव दो तरह का हो सकता है। अगर जो ऑर्गेनिज्म है वो स्टिमुलस के तरफ जा रहा है तो उसको कहते हैं पॉजिटिव टैक्सिक मूवमेंट, और अगर स्टिमुलस से दूर जा रहा है ऑर्गेनिज्म तो उसको कहते हैं नेगेटिव टैक्सिक मूवमेंट। ये बातें यहाँ होती है। अब उसके बाद हमारे पास एक टेबल होती है जिसमें हम समझेंगे एग्जाम्पल ऑफ टेक्सिस के बारे में। तो इस टेबल में अगर आप देख सकते हो तो हमने थ्री हेडिंग्स ली है। सबसे पहली है स्टिमुलस, दूसरी है टेक्सिस और थर्ड है एग्जाम्पल्स। पहली अगर हम बात करते हैं तो पहला स्टिमुलस जो हमारा रहेगा यहाँ पर लाइट रहेगा। लाइट का जो टेक्सिस होता है उसको कहते हैं फोटोटैक्सिस। दो तरह के फोटोटैक्सिस हो सकते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव। अगर लाइट की तरफ ऑर्गेनिज्म जा रहा है तो ऐसा टेक्सिस हो जाता है पॉजिटिव फोटोटैक्सिस, जो कि यूग्लीना फ्रूट फ्लाइज शो करते हैं। जहां भी इन्हें लाइट मिलेगी तो यूग्लीना और फ्रूट फ्लाइज क्या करेंगे, लाइट की तरफ जाएंगे। दूसरा होता है नेगेटिव फोटोटैक्सिस, यानी कि लाइट से दूर भागना। तो अर्थवॉर्म और जो कॉकरोचेस रहेंगे ये दोनों ऑर्गेनिजम्स क्या करेंगे, जैसे इन्हें लाइट दिखेगी तो लाइट से दूर भागने की कोशिश करेंगे। केमिकल यानी कि कीमोटैक्सिस, तो यहाँ पर पॉजिटिव में क्या होता है, जो स्पर्म्स होते हैं लिवर वॉर्ट्स के, या फिर नॉर्मली हम ह्यूमन स्पर्म्स की भी बात कर लें तो जो ओवम रहेगा, फीमेल ओवम जो रहेगा, तो वो कुछ केमिकल्स को रिलीज करता है जिसकी तरफ स्पर्म्स खुद ब खुद जाने लगते हैं। इसको कहते हैं पॉजिटिव कीमोटैक्सिस, क्योंकि केमिकल रिलीज हुआ ओवम के थ्रू और उस केमिकल की तरफ स्पर्म्स का मूवमेंट हुआ, तो ये हो जाता है पॉजिटिव। उसके अलावा होता है नेगेटिव। अगर आप देखेंगे मॉस्किटोज को तो जो इंसेक्ट रिपेलेंट्स होते हैं जैसे कि ऑल ऑल आउट हो गया, गुड नाइट हो गया, फिर उसके बाद ओडोमास क्रीम हो गई, इन सारी चीजों को देखकर जो मॉस्किटोज होते हैं उनसे दूर भागते हैं। तो इंसेक्ट रिपेलेंट से मॉस्किटो दूर भाग रहा है और इंसेक्ट रिपेलेंट में क्या है, केमिकल है, तो केमिकल से दूर भागना हो जाएगा नेगेटिव कीमोटैक्सिस।
तो कीमोटैक्सिस की बात यहाँ कंप्लीट होती है। नेक्स्ट हमारा स्टिमुलस है एयर, जिसमें हम ऑक्सीजन का एग्जाम्पल ले रहे हैं। टेक्सिस कहलाता है aerotaxis. Special kind of chemotaxis ही होता है, जो अभी कीमोटैक्सिस आपने ऊपर देखा उसी का एक तरह का स्पेशल काइंड होता है ये। दूसरी बात, इसमें पॉजिटिव का ज्यादा रोल प्ले होता है। तो जो एरोबिक बैक्टीरिया होते हैं वो क्या करेंगे, ऑक्सीजन की तरफ जाएंगे, क्योंकि ऑक्सीजन से वो रेस्पिरेशन शो करते हैं। तो ऑक्सीजन की तरफ जाने की चीज को एरोबिक बैक्टीरिया में कहा जाता है पॉजिटिव एरोटेक्सिस। उसी तरह से ग्रेविटी का जो आ, कहना चाहिए टेक्सिस होता है उसको कहते हैं जियोटेक्सिस। इसमें पॉजिटिव नेगेटिव दोनों होते हैं। जो प्लेन्यूला लार्वा होता है कुछ निडेरियंस का, वो क्या करते हैं, जो सी बेड होता है सी बेड की तरफ स्विम करते हैं, उसकी तरफ जाने की कोशिश करते हैं, तो इसको कहते हैं पॉजिटिव जियोटेक्सिस। उसी तरह से जो इफायरा लार्वा होता है वो क्या करता है, स्विम अवे करता है सी बेड से। अगेन वो कुछ निडेरियंस की लार्वा होते हैं, इफायरा लार्वा भी, तो निडेरियंस का ये एक जो लार्वा होता है वो सी बेड से दूर भागने की कोशिश करता है या दूर स्विम करने की कोशिश करता है। तो ये जो नेगेटिव टेक्सिस कहलाता है यहाँ पर, उसको कहते हैं नेगेटिव जियोटेक्सिस। ये तो ग्रेविटी की बात हुई। इसके बाद हमारे पास बात आ जाती है मैग्नेटिक फील्ड की। ये हमारा स्टिमुलस है, इसका टेक्सिस मैग्नेटोटैक्सिस होता है। सर्टन मोटाइल बैक्टीरिया ये चीज शो करते हैं, बैक्टीरिया को ना यहाँ पर हमने बी ए सी से रिप्रेजेंट करा है। उसके बाद रेजिस्टेंस जो होता है वो भी स्टिमुलस की तरह एक्ट करता है। रेजिस्टेंस एक तरह की रुकावट को हम कह सकते हैं, इसके टेक्सिस को रियोटेक्सिस कहते हैं। इसमें होता क्या है, पॉजिटिव जनरली देखने को मिलता है। तो जो प्लानेरिया होता है, प्लानेरिया आपको पता होगा जो रीजनरेशन शो करता है उसको आपने समझा होगा। तो प्लानेरिया क्या करता है, जो वाटर करंट होता है उसके अपोजिट स्विम करने की कोशिश करता है। वैसे होना क्या चाहिए, जो वाटर करंट है, जो पानी का बहाव है, अगर प्लानेरिया उसके साथ साथ जाएगा तो उसके लिए भी आसान रहेगा, इजीली वो जा पाएगा। लेकिन वो क्या करता है, जो पानी का बहाव है उसके अपोजिट, उसके उल्टे जाने की कोशिश करता है। तो यहाँ पर ये वाली चीज हो जाती है। फिर एक चीज और होती है यहाँ पर मॉथ्स और बटरफ्लाई की, ये विंड की तरफ बढ़ने की कोशिश करते हैं। तो विंड उनको और नुकसान पहुंचा सकता है क्योंकि दोनों छोटे ऑर्गेनिज्म है, मॉथ्स भी और बटरफ्लाई भी, लेकिन फिर भी विंड की तरफ जाने की कोशिश करते हैं। तो ये हो जाता है पॉजिटिव कहना चाहिए रियोटेक्सिस, इसको R H E O T A X I S rheotaxis कहा जाता है। अब ये जो छह टैक्सेस आपने अभी टेबल में देखे ये तो है ही, इसके अलावा कुछ पांच टैक्सेस के टाइप्स और होते हैं जिनको रिकॉग्नाइज किया गया है, इसको भी हम एक एक करके समझते हैं। पहला होता है Tropotaxis, तो हेडिंग यहाँ पर दी हुई है, इसको समझते हैं। तो अब Tropotaxis में ये होता है कि जब भी कोई स्टिमुलस दिया जाता है किसी ऑर्गेनिज्म में, तो वो जो ऑर्गेनिज्म में होगा उसके पास एक से ज्यादा या दो से ज्यादा रिसेप्टर्स हो सकते हैं। तो वो जो एनिमल होगा जिसके पास दो से ज्यादा रिसेप्टर्स हैं, वो क्या करेगा, अब इस स्टिमुलस को कंपेयर करने की कोशिश करेगा, क्योंकि उसके जितने भी स्टिमुलस उसके बॉडी में सभी ने उस स्टिमुलस को सेंस करा। तो अब वहां पर उसकी बॉडी में एक रिसेप्टर है जो कि फूड को सेंस कर सकता है और एक ऐसा है जो कि उसकी नॉर्मल आदतों को सेंस करवाता होगा। तो वो जो रिसेप्टर्स है जिनको स्टिमुलस अब मिलेगा, तो उस एनिमल में ये चीज देखने को मिलती है कि वो कंपैरिजन स्टार्ट करता है कि अब स्टिमुलस का करना क्या चाहिए, क्योंकि उसके पास अलग अलग रिसेप्टर्स है, तो वहां वो कंपैरिजन करता है। फिर उसके बाद वो ये सोचता है कि अब वो स्टिमुलस की तरफ जाए या स्टिमुलस के अवे जाए। तो जो प्लेनेरिया होता है, अगर हम इसी का एग्जाम्पल ले लें तो नॉर्मली क्या करता है प्लेनेरिया, मूव अगेंस्ट वाटर करंट, जो पानी का बहाव है उसके अपोजिट स्विम करके दूर भागने की कोशिश करता है। लेकिन जब अगर प्लेनेरिया को भी इस तरह से रिसेप्टर, सॉरी स्टिमुलस दिए जाएंगे जो कि उसके दो से ज्यादा रिसेप्टर सेंस कर लेंगे, तो होगा क्या, प्लानेरिया जो होगा वो वाटर करंट के साथ नॉर्मली रिएक्ट करता है और एक पॉजिटिव Tropotaxis को या फिर रियोटैक्सिस को शो करता है। लेकिन यहाँ पर वो वाटर करंट के साथ साथ उसको सेंट ऑफ फूड भी आ जाएगी। तो जाना क्या चाहता था वो, प्लेनेरिया पानी से दूर जाए, लेकिन पानी के बहाव की तरफ उसको फूड की भी स्मेल आ रही है, तो वो कोशिश करेगा कि आप पानी का बहाव छोड़कर पानी के साथ ही बल्कि उल्टा चले जाए, पानी को छोड़े नहीं बल्कि पानी के साथ चले जाए। इस चीज को कहते हैं कि अब वो वहां पर एक तरह का कंपेरिजन शो कर रहा है स्टिमुलस के थ्रू। तो ये जो एनिमल होता है अपने आप को इस तरह से पोजीशन में ले आता है कि जो वाटर करंट होता है वो उसके दोनों साइड्स पर उसको टच करेगा, उसके जो थ्री कॉर्नर्ड हेड होते हैं उसकी तरफ, और साइमल्टेनियसली वो इसके साथ साथ चलता हुआ अपस्ट्रीम की तरफ बढ़ने लगता है। और प्लेनेरिया जो होता है वो पानी के नॉर्मली वाटर करंट जो होता है उसके अगेंस्ट ही मूव करता है। तो ये जो मूवमेंट है प्लानेरिया का इन रिस्पॉन्स टू स्टिमुलस या फिर रेजिस्टेंस, इसको कहते हैं रियोटैक्सिस। और जो बिहेवियर यहाँ प्लानेरिया शो कर रहा है कि अगर उसको फूड दिख रहा है तो फिर वो पानी के साथ साथ जाने की कोशिश कर रहा है, तो उसको कहते हैं Tropotaxis. तो आपको डिफरेंस समझना होगा। जनरली ये क्या करता है, पानी से दूर भागता है, लेकिन खाना मिल गया तो पानी की तरफ जाने लग गया, तो उसको कह रहे हैं Tropotaxis. तो आपको ये दो चीजों को समझने की कोशिश इस एग्जाम्पल से करनी है जो कि था Tropotaxis के बारे में। अब तो Tropotaxis की अगर आप डेफिनेशन लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं when a stimulus is received simultaneously by two or more receptors of an animal, it can then compare and steers a course towards or away from the stimulus. और इसमें आप प्लेनेरिया का एग्जाम्पल ले लेंगे। जनरल उसकी आदत बताइएगा कि ये जो आदत है कि पानी से दूर भागना है, उसको कहते हैं रियोटैक्सिस। लेकिन अब उसको फूड दिखाई दे जाएगा तो वो पानी की तरफ भी चला जाएगा, इसको कहते हैं Tropotaxis. तो ये बात हो गई Tropotaxis की। इसके बाद दूसरा तरह का टैक्सिस होता है Klinotaxis. Klinotaxis इसको समझते हैं। अच्छा, यहाँ पर हमने प्लानेरिया का एग्जाम्पल लिया तो हम उसका एग्जाम्पल यहाँ पर लिख लेते हैं प्लानेरिया। Klinotaxis की बात करते हैं तो बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कि जो डायरेक्शंस होती है स्टिमुलस की उसको सेंस कर लेते हैं कि स्टिमुलस किस डायरेक्शन से आ रहा होगा उसको सेंस कर लेते हैं। अपने सिर को हिलाएंगे, मूव करेंगे, उनके अंदर मेजर सेंसरी रिसेप्टर्स होते हैं, उनको साइड टू साइड चेक करते हैं और उनको ये पता चल जाता है कि जो स्टिमुलस है वो कौन से डायरेक्शन से आ रहा है। इसको कहते हैं क्लीनोटैक्सिक होना। तो आप लिख सकते हैं many organisms detect the direction of the stimulus by moving the head which bears the major sensory receptors from side to side. This is called klinotaxic response. और ये जो Klinotaxis होता है वो आ, उनको ये हेल्प करता है कि अगर सिमेट्रिकली प्लेस्ड रिसेप्टर्स हैं उनके सिर के ऊपर, जैसे कि फोटो रिसेप्टर्स हैं, तो वो डिटेक्ट करवा देंगे स्टिमुलस को। तो ये सारी चीजें हैं जनरल। और क्लीनोटैक्सिक रिस्पॉन्स जो होता है जनरली जिसमें एग्जाम्पल आता है इसमें, तो आप मेगॉट का याद रखेंगे, ब्लो फ्लाई लार्वा जो होता है, ब्लो फ्लाई लार्वा।
मैगॉट्स। तो ये लाइट सोर्स से दूर जाने की कोशिश करते हैं ब्लो फ्लाई, तो इनको ये पता पड़ जाता है कि लाइट सोर्स किस डायरेक्शन में, तो उससे दूर खुद ब खुद चले जाते हैं, Klinotaxis शो करते हैं बेसिकली। तो जो Klinotaxis होता है वो थ्रू, ऐसा माना जाता है कि जो सक्सेसिव स्टिमुलेशन होगा रिसेप्टर्स का हर साइड जो बॉडी के उसके ऊपर प्रेजेंट होगा, और वो जरूरी भी है। अगर हर बॉडी के साइड पर प्रेजेंट नहीं होगा तो वो सेंस कैसे करेगा ऑर्गेनिज्म के किस डायरेक्शन से स्टिमुलस आ रहा है। तो एक तरह से ब्रेन को कंटिन्यूस सप्लाई देना हमें यहाँ पर जरूरी होता है इंफॉर्मेशन का, क्योंकि वहां पर एक लॉन्ग टर्म मेमोरी नहीं होती इन छोटे ऑर्गेनिजम्स में कि वो याद रख लेंगे कि हमेशा राइट साइड से ही लाइट आएगी, ऐसी मेमोरी उनमें नहीं बन सकती। तो उनके अंदर बहुत सारे सेंसर्स गॉड ने प्रोवाइड किए जिससे कि वो ये सेंस कर लेते हैं कि किस डायरेक्शन में से स्टिमुलस आ रहा है। इसको कहते हैं Klinotaxis. अब बात आती है Telotaxis की, जो कि थर्ड है, थर्ड Telotaxis. तो Telotaxis में क्या होता है, जो ओरिएंटेटिंग मैकेनिज्म होता है, जो कि सर्टन स्टिमुलस अगर आ रहा है, कोई फिक्स प्लेस के ऊपर आ रहा है या रिसेप्टर पे आ रहा है, जनरली जो आंखें होती है उसी में आता है वो, तो उसको कहते हैं Telotaxis. यानी कि the orienting orientating mechanism which keep a certain stimulus at a fixed place on a receptor, mostly the eye, are called Telotaxis. Telotaxis में होता क्या है, साइमल्टेनियस कंपेरिजन देखने को मिलता है स्टिमुलस का, जो सॉरी जो साइमल्टेनियस कंपैरिजन होना चाहिए था स्टिमुलस का जो इन्वॉल्व हो रहा था अभी तक, वो यहाँ इन्वॉल्व नहीं होता। जैसे कि Tropotaxis में क्या हो रहा था, प्लानेरिया कंपेयर कर रहा था किस तरफ जाए किस तरफ ना जाए, लेकिन Telotaxis में ऐसा नहीं होता, कोई कंपैरिजन यहाँ पर देखने को नहीं मिलता और यहाँ पर एक गोल डायरेक्टेड ओरिएंटेशन देखने को मिलता है। यहाँ पर दो सोर्सेस हो सकते हैं स्टिमुलेशन के, तो एनिमल क्या करेगा, किसी भी एक तरफ चले जाएगा। जनरली वो एक मीडियम, कभी भी जो एक मीडियम डायरेक्शन होती है उसमें जाने की कोशिश नहीं करता, किसी एक तरफ ही जाएगा। तो जो हर्मिट क्रैब्स होते हैं उनके एग्जाम्पल यहाँ पर आ जाते हैं, हर्मिट क्रैब्स के। हर्मिट क्रैब्स क्या करते हैं, इनके पास दो या दो वेल डेवलप्ड आईज होती हैं जो कि उनको ये अच्छे से लाइट सोर्सेज भी शो करती हैं, एक डिम और एक ब्राइट लाइट। उनकी दो आंखों में से एक लाइट ये शो करेगी कहाँ पर डिम है और दूसरी आंख ये शो करेगी कहाँ पर ज्यादा लाइट है और कौन सी ब्राइट पोर्शन है। तो जो ये हर्मिट क्रैब होता है हमेशा ऐसे पोर्शन में जाता है जहाँ पे लाइट ज्यादा होती है। तो Telotaxis इसी को कहते हैं कि वो आंखों की मदद से ये सेंस कर लेते हैं कि किस तरफ जाना है। तो हर्मिट क्रैब की दो आंखों का एग्जाम्पल याद रखना है, एक आंख तेज रोशनी को देख सकती है और एक आंख अंधेरे को देख सकती है। तो जो आंख रोशनी को देख पा रही है तो उसी आंख की डायरेक्शन में हर्मिट क्रैब चलने लगता है, इसको कहते हैं Telotaxis. इसके बाद नेक्स्ट हमारा टैक्सिस होता है Menotaxis. तो हम हेडिंग ले लेते हैं Menotaxis. Menotaxis में मीनो का मतलब होता है रिमेन या फिर पहला रिमेन ऐसा समझ सकते हो आप। तो कुछ ऐसे केसेस होते हैं ऑर्गेनिजम्स जो रहते हैं वहां पर एक फिक्स्ड एंगल जो रहता है किसी डायरेक्शनल स्टिमुलस की तरफ, उसके बेसिस के ऊपर मूव करते हैं। तो आप समझें अगर तो in some cases organisms are able to move by maintaining a fixed angle relative to the directional stimulus. जैसे कि कुछ सर्टन स्पीशीज होती है एंट्स की, यहाँ पर चींटियों का एग्जाम्पल लेंगे हम, एंट्स एंट्स जिसको हम कह सकते हैं लेसियस नाइगर, उसका साइंटिफिक नेम भी अगर लिखना चाहें तो लेसियस नाइगर। ये क्या करती है, ये एक दूसरे का जो पाथ है या जो रास्ता है, खुद ने जो रास्ता है एक बार जिस रास्ते से आई होंगी उसी रास्ते से वापस जाती है। उनका जो घर रहता है या उनकी जो नेस्ट रहेगी जिसको भी हम कह सकते हैं उसी तरफ जाती है। तो वो कैसे जा रही है, क्योंकि वो क्या करती है, सन की जो डायरेक्शन है उसको अपना रिलेटिव बना लेती है। वो ये देखती है कि सन की किस डायरेक्शन से मैं आई होंगी या जो भी रास्ता हुआ होगा उसी से वो जाती है। तो उसको कहीं ना कहीं कहते हैं Menotaxis. तो अगर दूसरे शब्दों में इसकी डेफिनेशन समझे हम Menotaxis की, तो the orientation of an animal at constant angle to the direction of source of stimulation is called Menotaxis. जो होमिंग एंट्स होती हैं वो अपना ओरिएंटेशन अपने नेस्ट की तरफ इसी तरह से बनाती है क्योंकि वो सन के राइट एंगल पे अपने घर को मार्क कर लेती है और ये दिमाग में बिठा लेती है कि किस तरीके से उनको वहां तक जाना है, और 37 डिग्री का जो पाथ रहता है उसको कंटिन्यू करती है राइट एंगल की तरफ, सन की तरफ, और धीरे धीरे डेविएट करते करते अपने नेस्ट पर पहुंचती है 37 डिग्रीज की राउंड के ऊपर। तो अगर सन उनको दिखाई ना भी देगा, अगर सन को वो देख ना भी पाए, तब भी ये जो एंट्स होती है वो इतनी ज्यादा सेंसिटिव होती है plane of polarization of light को लेकर, जो कि स्काई से आ रहा है, और फिर भी अपने घर तक पहुंच जाती है। तो जो Menotaxis होता है एंट्स में सबसे ज्यादा देखा गया था, इसके बारे में जिन्होंने हमें बताया था उनके साइंटिस्ट का नाम भी हम यहाँ पर एक्स्ट्रा ऐड कर लेते हैं, जिनका नाम था ब्रन। ब्रन नाम के साइंटिस्ट थे, 1914 में उन्होंने ये बताया था एंट्स के बारे में कि वो Menotaxis शो करती है। उसके बाद लास्ट हमारे पास एक और टैक्सिस आता है जिसको कहते हैं नीमोटैक्सिस। नीमोटैक्सिस तो मीनो नीमो, स्पेलिंग आप देख सकते हो, थोड़ा सा ही डिफरेंस है। तो नीमोटैक्सिस में क्या होता है, depends on complex stimulus situation and memory of the animal. कैसी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन बन रही है, एनिमल की मेमोरी कैसी है उसके ऊपर डिपेंड करता है। इसका एग्जाम्पल होता है digger wasp wasp digger wasp. तो डिगर वास्प क्या करता है, अलग अलग तरह के लैंडमार्क्स को यूज करता है, रास्ते के ऊपर लैंडमार्क्स याद कर लेता है, और उससे जब उसको अपने घर तक लौटना होता है, अपनी बरो तक लौटना होता है, तो अपने बरो तक पहुंच भी जाता है। जैसे रास्ते में देखता है इधर एक पत्थर है, इधर एक ट्री है, इधर एक पत्ती है, तो ऐसे करते करते याद करते हुए जाता है और अपने घर तक पहुंच जाता है। तो इस तरह की जो चीज होती है उसको कहीं ना कहीं नीमोटेक्सिस कहा जाता है। और जब एक ब्रीफ सर्कलिंग फाइट लेता है, जैसे कि अगर मान लीजिए वो वास्प है वो बहुत ज्यादा गोल गोल घूम गया है, अब उसको कंफ्यूजन हो रहा है, तो उसको ओरिएंटेट भी अपने आप को करना आता है, क्योंकि उसने अपनी सराउंडिंग्स को इतनी आसानी से लर्न कर लिया होता है कि पूरा रास्ता उसको अच्छे से याद हो जाता है, तो वो अपने घर तक फिर भी पहुंच जाता है। तो ये जो रिमूवल, लेकिन अगर इसमें अगर हम ऐसा करें कि उसके जो रास्ते में जो उसने लैंडमार्क्स बनाए थे, जैसे पत्ती, स्टिक, स्टोन्स, ये सारे उसने रास्ते में जो चीजें सोच रखी थी कि ये ये चीज होना चाहिए, अगर हम उनका रिमूवल कर देंगे तो उसका जो ओरिएंटेशन है, उसका जो रास्ता उसने याद रखा वो उसको भूल जाएगा। तो जो डिगर वास्प रहते हैं वो अपने नेस्ट को सिर्फ इसी तरह से लोकेट कर पाते हैं कि लैंडमार्क्स के बेसिस पर लोकेट करें, रास्ते में चीजें याद रख लेते हैं। जैसे ह्यूमंस भी कभी कभी ऐसा करते हैं कि रास्ते में अगर वहां पर एक शॉप है तो उस तरफ से हम अंदर चले जाएंगे, जो भी घर होगा वहां पर मिल जाएगा, ऐसा करके हम सोच सकते हैं। लेकिन अगर वहां से वो लैंडमार्क हट जाता है तो फिर हमें भी कंफ्यूजन होने लगता है। उसी तरह से डिगर वास्प की भी यहाँ पर एग्जाम्पल आती है जो कि नीमोटेक्सिस में आती है। तो ये सारी चीजें थी, ये पांच टेक्सिस थोड़े इंपॉर्टेंट थे तो इनको हमने शॉर्ट वे में लेकिन समझ लिया। अब इसका अगर मैं एक एक का डायग्राम शो कर दूं, पहला होता है Tropotaxis का, तो उसको देखते हैं। तो आप यहाँ पर अगर देख सकते हैं तो पहला हमने जो एग्जाम्पल लिया था, अगर हम लिस्ट भी देख लें साथ के साथ इसके, तो लिस्ट को भी यहाँ से शो करते हैं Tropotaxis. तो Tropotaxis की लिस्ट को अगर आप यहाँ पर देखेंगे, अगर आपके लिए विजिबल है प्रॉपर, तो उसको देखिए। यहाँ पर जो प्लानेरिया है उसका डायग्राम शोन है। प्लानेरिया क्या कर रहा है, ऐसे स्विम कर रहा था, लेकिन जैसे उसको फूड की सेंट आने लगी तो घूमकर इस डायरेक्शन में जाने लग गया। तो ये फूड फूड की सेंट इस तरफ से आ रही है और ये भी इस डायरेक्शन में जा रहा है। तो ये चीज हमें यहाँ देखने को मिलती है। ये पहला हो गया। दूसरा एग्जाम्पल हमारा था Klinotaxis का, जिसमें मैंने ब्लो फ्लाई लार्वा मैगोट्स के बारे में बताया था। तो इन ऑर्गेनिज्म के साइड पे बहुत सारे रिसेप्टर्स लगे होते हैं जिससे वो सेंस कर लेते हैं कि किस डायरेक्शन से स्टिमुलस आ रहा है। तो ये मैगोट्स का एग्जाम्पल है और इसके ऊपर बहुत सारे सेंसर्स लगे हैं, इसको ये पता चल जाता है किस तरफ से आ रहा है स्टिमुलस, तो वो उसके दूर भागने लग जाता है। तो आप ये सारी चीज देख सकते हैं, जो चीज यहाँ थी वो अलग अलग तरह के मूवमेंट शो करने लगेगी। ये होता है Klinotaxis का डायग्राम। उसके बाद थर्ड था हमारा Telotaxis, जो कि मैंने हर्मिट क्रैब्स का एग्जाम्पल लेते हुए आपको एक्सप्लेन कर रहा था। तो यहाँ आप देख सकते हो ये हर्मिट क्रैब है। एक सेकंड, विजिबल नहीं है शायद स्क्रीन पर। तो पहले थर्ड वाला डायग्राम है, हमने यहाँ पर इसको एडजस्ट कर लिया है। पहला वाला तो ये था, ये वाला जो है सेकंड वाला जो है वो था Klinotaxis का, और जो थर्ड वाला है वो कौन सा है, Telotaxis का। Telotaxis में हर्मिट क्रैब में क्या होता है, दो आंखें होती है, एक आंख जो रोशनी होती है उसको देख पाती है और एक आंख ऐसी होती है जो कि अंधेरे को देख पाती है। तो ये हर्मिट क्रैब है, इसके ऊपर शेल ऑफ मॉलस्क शो किया गया है और ये सारी चीजें हैं। बस इसमें एक डायग्राम है हर्मिट क्रैब का जो इंपॉर्टेंट था। अब बात करते हैं Menotaxis की। तो ये जो फोर्थ वाला डायग्राम है ये हमारा है Menotaxis के लिए। यहाँ पर क्या दिख रहा है, Menotaxis में हमने दिया था एग्जांपल एंट्स का, चींटियों का। तो चींटी अपने घर तक कैसे जाती है, वो सारे एंगल्स बना लेती है सन को लेकर। तो 37 डिग्री का एंगल रहता है, 90 डिग्री का जो पूरा प्रोसेस है बहुत डिटेल में रहता है। तो ये इसका ओरिजिनल पाथ है, ये इसका नेस्ट है, यहाँ पर सन है, फिर उसका डिविएटेड पाथ इधर रहेगा, फिर उसको अगर सन को इधर एडजस्ट कर देगी तो उसका रास्ता इधर चले जाएगा। तो हर बार सन को लेकर नाइन्टी डिग्री पर लेते हुए एक एंगल बनाती है और थर्टी सेवन डिग्री का रोल प्ले होता है, जो कि यहाँ पर डायग्राम में शोन है। तो हालांकि मैंने इसको इतना डिटेल में आपको एक्सप्लेन नहीं करा है, Menotaxis को एक शॉर्ट वे में आपको बता दिया है। तो अगर आप चाहें तो उसकी स्टेटमेंट भी हम नोट कर सकते हैं यहाँ पर, लेकिन ज्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है फिर भी।
उसके बाद नीमोटेक्सिस की बात हमने की थी, तो नीमोटेक्सिस का डायग्राम कुछ इस तरह से है, अम, ये वाला फिफ्थ वाला। नीमोटेक्सिस में क्या था, डिगर वास्प का था कि वो रास्ते में अपने लैंडमार्क सोच के चलता है, उसी तरह से अपने घर पर पहुंच पाता है, तो ये उसी का डायग्राम था। ये यहाँ पर बात कंप्लीट होती है। तो यहाँ पर हमारे Taxis तो कंप्लीट हो जाते हैं, फिर भी अगर Menotaxis की बात करें तो इसमें आप अगर स्टेटमेंट लिखना चाहते हो तो आप लिख सकते हो इन सम केसेस ऑर्गेनिजम्स, मैं Menotaxis की बात कर रही हूँ, so in some cases organisms are able to move by maintaining a fixed angle relative to the directional stimulus. For example certain species of ant, जिसको हम लेसिस नाइगर्स कहते हैं, नाइगर कहते हैं, can follow a path back to their nest by setting a course relative to the sun's direction. अ, फिर उसके बाद लिख सकते हो आप, अगर दूसरे शब्दों में भी इसकी डेफिनेशन लिखनी है, तो orientation of an animal at a constant angle to the direction of source of stimulation is called menotaxis. Homing ants maintain orientation towards nest by progressing at right angles to the sun while captured and held at a point. When the nest moves at 37 degrees, their path continues at right angles to the sun and their ants deviate from their path to the nest by 37 degrees. Even if the sun is invisible, these ants are sensitive to the plane of polarization of light from the sky. Menotaxis in ants was studied by Brunn in the year 1914. तो आप ये सारा स्टेटमेंट Menotaxis में अगर चाहो तो लिख सकते हो, क्योंकि थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड था बाकी, अ, दूसरे वाले Taxis के, अ, अगर कंपैरिजन में हम बात करें तो यहाँ पर हमारा Taxis का जो पूरा पोर्शन था, इंपॉर्टेंट वाले जो पार्ट्स थे, वो सभी चीज लगभग कंप्लीट हो जाती है। अ, नेक्स्ट वीडियो सेगमेंट से हम लोग स्टार्ट करेंगे रिफ्लेक्सेस के साथ, जिसको हम सिंपल रिफ्लेक्सेस भी कह सकते हैं। तो काइनेसिस हो गया है, Taxis हो गया है, simple reflexes next video segment में रहेगा। So thank you so much and don't forget to like, share and subscribe. Happy learning.